तो दोस्तों, Realme X बहुत जल इंडिया में लाउंच होने वाला है और उससे पहले हमें लगा कि क्यों ना, Realme 3 Pro और Vivo Z1 Pro का एक कंपेरजन करी लेना चाहिए, मतलब एक हजार रुपए में कौन सा फोन बेटर है, कहां पे आपको बेटर क्यामरा, बेटर ग्राफिक्स, बेटर ओवराल बैटरी लाइफ मिलती है, विद गुद विविविंग ए तो सबसे पहले यहां पर हम स्टार्ट करते हैं दोनों फोन्स के डिजाइन से, दोनों फोन्स प्लास्टिक बैक के साथ आते हैं, जहां पर ओवराल डिमेंशन और वेट रियल्मी 3 Pro का थोड़ा सा कम है अगर आप विवो Z1 Pro के सामने उसे कंफेर करें तो, वन हैंडे उसेज के लिए रियल्मी 3 Pro थोड़ा जादा कंफेटेबल लगा, बट उस एक्स्ट्रा वेट के कारण आपको Z1 Pro में एक बड़ा डिस्प्लेइ और फिर अगें एक बड़ी ब चामरे का सेटप मिलता है और एक अडिशनल बटन AI उसेज के लिए डिस्प्ले प्रोडेक्शन के बात करें तो गोरिला ग्लास 5 का प्रोडेक्शन आपको सिर्फ रियल्मी 3 Pro में मिलता है वीवो Z1 Pro में आपको 2.5D का कर्व ग्लास तो मिलता है लेकिन हम ये गारेंडी के सा वीवो का बड़ा है क्योंकि आपको 6.3 इंच की स्क्रीन मिलती है रियल्मी में और 6.53 की इंच मिल जाएगा वीवो में यहां पे दोस्तों मुझे गेम्स खेलने में वीवो Z1 Pro जादा बढ़िया लगा विकॉस आप पंच होल डिस्प्ले बिकॉस एक एंगल में अगर आप फोन्स के ऑन पार है और वीविंग अंगल भी अच्छा है विकॉस आप लाजर डिस्प्ले अंद पंच होल कामरा वीवो का डिस्प्ले मुझे थोड़ा सा जादा बेटर लगा अव इसके लाव दोस्तों कर हार्डवेर और पर्फॉर्मेंस की बात करें तो वीवो के Z1 Pro मे आपको Snapdragon 712 का प्रोसेसर मिलता है वहीं Realme 3 Pro में आपको Snapdragon 710 का प्रोसेसर मिल जाता है और सच में यहाँ पर दोस्तों फरक सरफ 19-20 का ही है लाइक लिटरली 0.1 GHz का फरक है बिकास Adreno 616 GPU आपको दोनों ही डिवाइसेस में मिल जाएंगे और क्लॉक स्पीड भी यहाँ पर आल्मोस सेम ही है दोनों ही प्रोसेसर की इसके कारण गेम्स यहाँ पर अगर आप देखो तो 40 fps में दोनों में चल रहे है Asphalt भी यहाँ पर हाइस पर लाइक फ्री चल जाता है एक दूसरे में डिफरेंस निकालना यहाँ पर पॉसिबल नहीं होगा अगर मैं गेमिंग की बात करो Face Unlock and Fingerprint Unlock भी दोनों ही फोन्स की बहुत ही भड़िया है Sound Quality भी दोनों ही फोन्स की आल्मोस सेम है मतलब जादा कुछ फरक ही नहीं हाँ पर इन पॉइंट्स में दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कामरा के बारे में तो कि स्पेसिफिकेशन की बात करें तो Realme 3 Pro में आपको dual camera का setup मिल जाता है जो primary camera है वो 16MP का F1.7 aperture के साथ और वहाँ पर आपको 5MP का depth sensing camera मिल जाएगा Selfie camera Realme 3 Pro का है 25MP का वहीं अगर आप Z1 Pro की तरफ रज़र डालें तो वहाँ पर primary camera है 16MP का F1.8 secondary camera है 8MP का जो की एक ultrawide camera है और जो final एक 3rd camera है वहाँ पर वहाँ वह है 2MP का depth sensing camera Selfies दोस्तों यहाँ पर 32MP की खीच सकते हैं अब अगर photo quality की बात करें तो मैं बताना चाहता हूं कि Vivo Z1 Pro में अभी एक दिन पहले दोस्तों एक camera update आया था जिससे इसकी photo quality बहुत जादा बढ़िया हो गई है और मुझे याद है कि हमने जो top 5 फ्लेस बनायते हैं वहाँ पर रियल्मी 3 pro को सबसे उपर अगा था बट यहाँ पर दोस्तों अगर मैं Z1 Pro की quality अगर देखूं compare करूं तो उसकी photos में dynamic range मुझे बहुत अच्छा लगा बहुत ही natural luck है और इसके साथ साथ जो updates अभी रियल्मी 3 pro में आया है उसके कारण वहाँ पर saturation level बहुत जादा हो गया I'm sure जिनको saturated photos पसंद है उनको रियल्मी 3 pro पसंद आएगा बट आप Z1 Pro में अगर कोई भी filter लगा लो तो वो saturation level आप अचीव कर सकते हैं इसके साथ साथ selfies में दोस्तों dynamic range Z1 Pro में maintain करके रखा है और वहाँ पर अगर अगर आप Realme 3 pro से compare करो तो जादा फरक नहीं है मतलब texture quality almost आपको same दिख जाएगी तो जो color का effect है वो यहाँ पर different है अब अगर night photos and low light photos की बात करें तो वहाँ पर Realme 3 pro ने बहुत ही बढ़िया काम किया है उनका dedicated night mode है वहाँ से आप मतलब अच्छी photos की सकते हो selfies दोस्तों यहाँ पर अच्छी ले लेता है वो night mode में OS की तरफ तो OS में यहाँ पर दोन ही फोन में आपको Android 9.0 मिल जाएगा लेकिन उसके ऊपर जो लेयर है वो आपको Color OS मिलता है Color OS 6, Realme 3 Pro में और Z1 Pro में आपको मिलता है Funtouch OS अब दोनों ही जो OS है जिनका जो स्केन है वहाँ पर मतलब किसी के लिए थोड़ा complicated हो सकता है फुल फीचर रिच है इतना साथ स्रीमलाइन नहीं है जितना है कि stock Android हो सकता है पर आपको फीचर भर के मिलेंगे उसी के साथ साथ कोई आज नहीं है तो यहाँ पर I'll let you be the judge और आप मुझे बताओ कमेंट्स में की Funtouch OS बेटर है या फिर Color OS 6, Realme 3 Pro का आप में से बहुतों के लिए भी एक मतलब सोचने में थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा कि किसको में पिक करूँ तो मुझे कमेंट्स का जरूर बेसबरी से इंतिजार रहेगा अब फाइल ही बढ़ते हैं दोस्तों बैटरी की तरफ तो बैटरी आपको दोनों ही फोन में अच्छी मिलती है Realme 3 Pro में आपको मिलती है 4045 mAh की बैटरी वही 5000 mAh की बैटरी आपको मिलती है वीवो Z1 Pro में चार्जिंग स्पीड के अगर बात करें तो 20W का वूग चार्जर आता है Realme 3 Pro में वहीं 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 में आपको 18W का चार्जर मिल जाता है तो अगर आप ओवर ओल देखो कि कौन सा फोन जादा चलता है तो वीवो Z1 Pro थोड़े घंटे जादा चलता है और वहीं Realme 3 Pro थोड़े मिनट में जादा फास्ट चार्ज हो जाता है तो इससे बालेंस टाइव जब बैटरी किसी की अची चलती है तो किसी की जादा दल्दी चार्ज हो जाती है ताइप-C आपको दोने ही फोन में नहीं मिलता है वही वीवो Z1 Pro स्टार्ट होता है 14,999 से और रियल मी एक्स दोस्तों बहुत ही जल्द आने माला है हमारे पास आ चुका है और हम उसके कंपेरिजन्स बहुत जल्द करेंगे रिव्यू करेंगे तो अगर आपने वी तक सब्सक्राइब नहीं कहना तो सब्सक्राइब कर लेना करेंगे करेंगे